अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं shifamakeover से रुबीना खान। आज हम आपको इस वीडियो में eye makeup लुक दिखाने वाले हैं। I hope so you like my video and don't forget to subscribe my channel. तो सबसे पहले मैं आईब्रो को फिल कर लूँगी एक एंगल ब्रश की हेल्प से। ब्राउन कलर का आई शेडो से मैं आईब्रो को अच्छे से फिल कर लूँगी। दोनों आईब्रो को मैं अच्छे से फिल कर लूँगी, उन्हें अच्छे से शेप दे दूँगी। इनकी आईब्रो बनी हुई नहीं है तो मुझे अच्छे से इनको शेप देना होगा। तो मैं डार्क ब्राउन कलर के आई शेडो का इस यूज़ करके इसे अच्छे से फिल कर लूँगी। उसके बाद मैं इसे यहाँ पे मैंने एलोवेरा पेन स्टिक से आईब्रो को नीट एंड क्लीन किया है, जिसका शेड नंबर है ज़ीरो ज़ीरो सेवन। तो मैं एज ए बेस इसे यहाँ पर लगा लूँगी और अपने आईब्रो को शार्प दिखाने के लिए मैं इसका यहाँ पे यूज़ करूँगी। सो फ्रेंड, मैं ये बेस को ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से डैप डैप करके सेट कर लूँगी और उसके बाद मैं कॉम्पैक्ट पाउडर का यूज़ करूँगी इसको सेट करने के लिए। तो देखिए फ्रेंड, मैंने उसे अच्छे से सेट कर लिया है। उसके बाद मैं मिस क्लियर का हाइलाइटर का यूज़ करूँगी अपने ब्रो बोन के नीचे साइड और इनर कॉर्नर पर भी मैं इसे लगा लूँगी। तो आप देख सकते हो फ्रेंड, मैंने इनर कॉर्नर पर भी इसे अप्लाई कर लिया है। और मैं मिस क्लियर की आई शेडो पैलेट में से ऑरेंज कलर का, लाइट ऑरेंज कलर का आई शेडो लूँगी, जिसे मैं ब्रश की हेल्प से अपनी क्रीज लाइन में ब्लेंड कर लूँगी। मैं, मैं ऑरेंज कलर से आइज़ को अच्छे से कंटोर कर लूँगी। आप देख सकते हो फ्रेंड, इस तरीके से ब्लेंड करके हमें आइज़ को कंटोर करना, कर लेना है। उसके बाद मैं एक स्मॉल ब्रश में पीच कलर लेके एक क्रीज लाइन बना लूँगी। तो आप देख सकते हो, अब मैंने पूरे क्रीज पर उसे अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। दोनों आइज़ पे मैं इसी तरीके से उसे ब्लेंड कर लूँगी। थोड़ा थोड़ा लेके आउटर कॉर्नर से इनर कॉर्नर तक जाकर मैं एक क्रीज लाइन बना लूँगी। तो फ्रेंड देख सकते हो आप। उसके बाद मैं इनर कॉर्नर से आई बॉल तक क्रीज कट बना लूँगी। तो आप देख सकते हो फ्रेंड, मैंने एलोवेरा के पेन स्टिक से, जिसका नंबर है ज़ीरो ज़ीरो सेवन, उसी वही बेस से मैंने यहाँ पर क्रीज कट बनाया हुआ है। इनर कॉर्नर से आई बॉल तक मैंने क्रीज कट बनाया हुआ है। सेम उसी पर मैं लिक्विड हाइलाइटर का यूज़ करूँगी, जो वीडियो में नज़र नहीं आ रहा होगा। सो फ्रेंड, हम वीडियो तो अच्छी बनाते हैं बट क्लियरली आपको वीडियो में नज़र नहीं आ पाता है, तो उस उसके लिए आप माइंड मत कीजिएगा। यहाँ पर मैं ड्राई ग्लिटर का यूज़ कर रही हूँ, जो सिमरी है, तो उसके थोड़े बड़े बड़े पार्टिकल है जो मैं इसके ऊपर अप्लाई कर रही हूँ अपने क्रीज लाइन पर। जो मैंने क्रीज कट बनाया है उसके ऊपर मैं अप्लाई कर ले रही हूँ एक ब्रश की हेल्प से। तो आप देख सकते हो फ्रेंड।
उसके बाद मैं एपी के लाइनर पेन केक से लाइनर लगा लूँगी। तो आप देख सकते हो मैं यहाँ पर विंग लाइनर लगाऊँगी और ग्लिटर के ऊपर ये प्रॉपरली लग नहीं पाएगा, बट हमें लगाना तो ज़रूरी है जिससे कि हमारे आइज़ का लुक बहुत ज़्यादा प्यारा लगे। और उसके बाद मैं गोल्डन कलर का आई शिमरी लाइनर का यूज़ करूँगी। अपने जो मैंने क्रीज कट बनाया है उसके ऊपर मैं एक लाइन दूँगी और आई बॉल पर भी उसे थोड़ा सा स्मच कर लूँगी। आप देख सकते हो फ्रेंड। और जो मैंने आईलाइनर लगाया था पैनकेक का, उसके ऊपर मैं लिक्विड आईलाइनर का आईलाइनर को भी अप्लाई कर लूँगी। अब मैं ब्राउन कलर का आई शेडो लेकर आउटर कॉर्नर पर स्मच कर लूँगी। आप देख सकते हो फ्रेंड, मैं आउटर कॉर्नर से आई बॉल तक मैंने उसे स्मच कर लिया। उसी के बाद वही और सेम आई शेडो मैंने लोअर लैशेज़ के नीचे भी अप्लाई किया है। आप देख सकते हो एक ब्रश की हेल्प से मैं लोअर लैशेज़ के नीचे भी उसे अप्लाई कर लूँगी। तो दोनों आइज़ में मैं उसे अच्छे से अप्लाई कर लूँगी। तो आप देख सकते हो फ्रेंड कि कितना प्यारा हमारा eye makeup निकल के आया है। उसके बाद मैं काजल को अप्लाई कर लूँगी एक ब्रश की हेल्प से और मैं यहाँ पर मोटा काजल यूज़ करूँगी। आपको जैसा काजल लगाना पसंद हो आप वैसे लगा सकते हो, मोटा या बारीक। मुझे मोटा पसंद है तो मैं यहाँ पे मोटा अप्लाई करूँगी। फ्रेंड उसके बाद मैं अप्लाई करूँगी मस्कारा। तो आप देख सकते हो यहाँ पर मैं आई लैशेस पर मस्कारा अप्लाई करूँगी। यहाँ पर मैं मस्कारा बहुत अच्छी तरीके से अप्लाई कर लूँगी ताकि मुझे आई लैशेस लगाने की ज़रूरत ना पड़े। सो फ्रेंड, आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो या फिर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन पे प्रेस कर दे ताकि हमारे आने वाले न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। सो फ्रेंड, आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, क्योंकि आपका एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है वीडियो बनाने के लिए और हम बहुत मेहनत से वीडियो को बना पाते हैं। तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और जो आ, अपने फ्रेंड में आप शेयर भी कर सकते हो। सो फ्रेंड, तो ये है हमारा फाइनल लुक, आप देख सकते हो मैंने हाइलाइटर का दोबारा यूज़ किया है आ, इनर कॉर्नर पर और आईब्रो के बिल्कुल नीचे मैंने हाइलाइटर का दोबारा से यूज़ किया है। तो ये है हमारा फाइनल लुक। सो फ्रेंड, आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमें कमेंट करके बताइए कि आप, आपको ये वीडियो कैसा लगा। सो फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।